आज रात बहुत बारिश हुई थी इस बात का अंदाजा आप इन ठंडी हवाओं से लगा सकते हो इसलिए आज मैं रोजा रख लेता हूँ ब्रश करके सहरी खतम होने से एक मिनट पहले का इंतजार था और वो एक मिनट जैसे ही हुआ चार से पाँच गंटे सोने के बाद मैं बहार निकल की देखता हूँ इतनी धूप सुबा तो इतना ठंडा मोसन था अब आती है हमारी नई गाए और कॉंटेंट उसको देखने की जिद करता है अब जैसे इसके पास आते है शाम को टाइम पास के नाव पे एक ही काम होता है पतंग उड़ाना और आज बहुत議 भारी नुक्सार हो गया पतंग कड़ी और उसके साथ धेर सारा माजा भी गया और माजा मगवाया इसको भरा इसके ओपर पांच वाला पैना माजा लगाया और हमारी पतंग आस्मानों की उचाहियों में जाता ही दुबारा कट गई हमारे पास और पैसे है नहीं तो बड़े बेशनमों की तरफ पतंगे पीछे पीछे भागते हैं उसको लूट ने लेकिन उसको किसी और ने लूट लिया तो बड़ी ही सफाई से ये कहते हुए कि ये पतंग तूट कर आगई है ये कहते हुए हमने उनसे ले ली और दुबारा एक नई उड़ान भरी